बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करते हैं कक्षा पाँचवीं की वर्कशीट, सप्ताह दूसरा, विषय हिंदी पाठ एक, राख की रस्सी। बच्चों, ये पाठ हम सभी ने हमारी पाठ्य पुस्तक में से पढ़ा ही है, राख की रस्सी। तो चलिए बच्चों, आज हम इसी के आधार पे कुछ प्रश्न देखते हैं। प्रश्न पहला है, राख की रस्सी पाठ एवं चित्र के आधार पर संज्ञा शब्द लिखिए। तो बच्चों देखिए, आप सभी को पहले तो ये ज़रूर पता होना चाहिए कि संज्ञा शब्द लिखने हैं, हमें संज्ञा पता होना चाहिए कि संज्ञा क्या होता है। तो देखिए बच्चों, आप सभी को मैं बताती हूँ यहाँ संज्ञा क्या होता है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी, ठीक है बच्चों, सभी को आ रहा है समझ में? तो देखिए, और भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। जैसे बच्चों, किसी का नाम राम है, वह आदमी है या लड़की है, ठीक है, इस तरह से इन सभी को हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। तो चलिए देखते हैं बच्चों, ये जो है हमारा चित्र, इसमें संज्ञा शब्द कौन-कौन से हैं। तो व्यक्ति, व्यक्ति देखिए बच्चों, आदमी और लड़की, ठीक है। वस्तु, वस्तु क्या-क्या है बच्चों, यहाँ पे टोपी है, घर है, ठीक है, स्थान, जगह, मैदान, प्राणी और भाव आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। तो चलिए लिखते हैं हम, आदमी, लड़की, टोपी, घर, भेड़ और पत्थर। तो देखिए बच्चों, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी और भाव आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। यहाँ भी आपको ये संज्ञा की परिभाषा दी गई है। तो आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि संज्ञा किसे कहते हैं बच्चों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम हमारा।
संज्ञा शब्दों को पहचानो। बच्चों, संज्ञा शब्दों को आपको पहचानना है, मैंने आपको यहाँ भी बताया था, ठीक है। संज्ञा किसे कहते हैं? किसी भी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, प्राणी, भाव आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। तो नीचे दिए गए संज्ञा शब्दों को पहचान कर उन्हें उचित शीर्षक के नीचे अपनी कॉपी में लिखिए। बच्चों, यहाँ देखिए, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक हमें तीन कॉलम दिए गए हैं। व्यक्तिवाचक में व्यक्ति, जातिवाचक में उसकी जाति और भाव मतलब जो उसके भाव प्रकट होते हैं वो यहाँ लिखना है। होशियारी, होशियारी हमारा क्या शब्द है? होशियारी मतलब हमारा ये भाव प्रकट हो रहा है, होशियारी, ठीक है। शेरवानी, शेरवानी क्या है बच्चों? व्यक्तिवाचक। शहर, शहर है बच्चों हमारा जातिवाचक। निराश, निराश भाववाचक। खिचड़ी व्यक्तिवाचक। वेशभूषा जातिवाचक। तांबा, तांबा, तांबा। धातु, लोन पोगार व्यक्तिवाचक। लोन पोगार, ठीक है। अगला है लड़की, लड़की है हमारी जातिवाचक, उसकी जाति बता रहे हैं कि लड़की कैसी, लड़की की जाति क्या है। भेड़, भेड़। अगला है हमारी समझदारी, समझदारी। तिब्बत, तिब्बत। अगला है चालाकी, चालाकी। अगला है खुशी। खुशी। ठीक है बच्चों, सभी को पता चला। देखिए व्यक्तिवाचक में शेरवानी, खिचड़ी, लोन पोगार और तिब्बत। जातिवाचक शहर, वेशभूषा, तांबा, धातु, लड़की, भेड़। भाववाचक में है होशियारी, निराश, समझदारी, चालाकी और खुशी। अब देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है हमारा यहाँ पे, राख की रस्सी कहानी के आधार पर मंत्री के बेटे के बारे में लिखो। अब बच्चों, राख की रस्सी हम सभी ने पाठ पढ़ा ही था, ठीक है। तो इसी के आधार पर बच्चों हम हमारा अगला प्रश्न जो दिया गया है कि मंत्री के बेटे में के बारे में हमें लिखना है, ठीक है। तो बच्चों चलिए लिखते हैं हम। तो बच्चों हम सभी ने पाठ पढ़ा है, उसी के आधार पे हम ये लिखेंगे। मंत्री का बेटा बहुत सीधा सादा व भोला लड़का था। उसे होशियारी छूकर भी नहीं गई थी। गई थी, ठीक है। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आया कि जो मंत्री का बेटा था वो बिल्कुल सीधा साधा था, भोला था, ठीक है। उसे चालाकी बिल्कुल भी नहीं आती थी। उसे किसी प्रकार का ज्ञान नहीं होता था, ठीक है। आया सभी को समझ में? तो हमने बताया बच्चों यहाँ पे कि जो मंत्री का बेटा था वो कैसा था।
अगला प्रश्न देखिए बच्चों, बैसाखी का त्यौहार। बच्चों, बैसाखी का त्यौहार आप सभी को पता होगा। बैसाखी का त्यौहार पंजाब में मनाया जाता है। बैसाखी का त्यौहार तेरह या चौदह अप्रैल को हर साल आता है। फसल के पकने पर कटाई एवं कटाई की खुशी में ये त्यौहार मनाया जाता है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि बैसाखी का त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? पंजाब में। कब मनाया जाता है? तेरह या चौदह अप्रैल को। और कब मनाया, क्यों मनाया जाता है? यह त्यौहार फसल के पकने और कटाई की खुशी के में मनाया जाता है। अब बच्चों, आप सभी को एक सुलेख है, बैसाखी का त्यौहार पंजाब में मनाया जाता है। तो बच्चों, आप सभी देखिए, ये सुलेख का मैंने एक पंक्ति लिखी है। इस पंक्ति को आप सभी अपनी जो कॉपी है उसमें लिखेंगे। एक पन्ना आपको ये लिखना है और अपने जो मैडम हैं या आपका जो अध्यापिक है या अध्यापिका है, उन्हें आपको ये अपना सॉल्यूशन भेजना है इस तरह से सुलेख करके। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आया? तो बच्चों, आप सभी मेरे वीडियो को ध्यान से देखिए, समझिए और अपनी वर्कशीट को सॉल्व कीजिए। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद बच्चों।